प्रश्न है, समीकरण दो x square minus three x plus सात बराबर ज़ीरो, यह एक द्विघात समीकरण है के मूलों का योगफल एवं गुणनफल ज्ञात कीजिए। तो किसी भी द्विघात समीकरण के दो मूल होते हैं और उनका यहाँ पे गुणनफल और योगफल आपको निकालना है। तो चलिए हम यहाँ इनका योगफल और गुणनफल निकाल के आपको दिखाते हैं। तो सबसे पहले ये द्विघात समीकरण को उतारते हैं। दो x square minus three x plus सात बराबर ज़ीरो। अब इसमें हम एक्स स्क्वायर का गुणांक यानी ए निकालेंगे। ए बराबर कितना है? दो। और बी बराबर कितना? बी क्या है? एक्स का गुणांक। तो बी बराबर है माइनस तीन। चिन्ह सहित हमें लेना है और सी बराबर है प्लस सात, यानी अचर पद। तो ए बी सी हमने निकाल लिया। अब आइए हम मूलों का योगफल पहले निकालेंगे। तो मूलों का योगफल, मूलों का योगफल। किसी भी द्विघात समीकरण के दो मूल होते हैं तो एक मूल को अल्फ़ा कहें और दूसरे मूल को बीटा कहें तो अल्फ़ा प्लस बीटा। इसको हम इस तरह भी लिख सकते हैं। हिंदी में इस तरह लिखेंगे और इसको हम संकेत में इस तरह लिख सकते हैं। तो मूलों का योगफल बराबर होता है, सूत्र है माइनस बी बटा ए। अब बी कितना है? यहाँ मान रखेंगे, माइनस बी है माइनस तीन तो माइनस तीन यहाँ लिखेंगे। बटे ए ए कितना है? दो। तो दो लिखेंगे, बराबर का चिन्ह लगाएँगे। अब यहाँ देखिए माइनस से ब्रैकेट खोलेंगे तो माइनस गुणे माइनस तो हो गया प्लस तीन बटे दो। तो मूलों का योगफल कितना आया? तीन बटे दो आया। तो ये आपका एक आंसर है। अब चलिए हम मूलों का गुणनफल आपको निकाल करके दिखाते हैं। तो चलिए हम यहाँ पे मूलों का गुणनफल निकाल देंगे। मूलों का गुणनफल, मूलों का गुणनफल, इसको संकेत में लिखेंगे तो कैसे लिखेंगे? अल्फ़ा इंटू बीटा, अल्फ़ा गुणे बीटा। तो बराबर क्या होता है? ये भी सूत्र है, सी बटे ए। सी क्या है? सी देखिए सात है, सात बटे ए कितना है? दो। अब सात में दो से भाग होगा नहीं, दशमलव में आएगा तो ऐसे छोड़ देंगे। तो अल्फ़ा इंटू बीटा बराबर आया सात बटे दो, तो ये आपका दूसरा उत्तर है। तो मूलों का योगफल और उनका गुणनफल इसी तरह से निकाला जाता है। मुझे आशा है कि दोस्तों मेरा ये वीडियो आपके समझ में आया होगा, आपको पसंद आया होगा। हम मिलेंगे आपसे अगले वीडियो में, इसी के साथ कहते हैं जय हिंद, जय भारत।